चाहे कोई भी लेडीज़ हो, चाहे वो वर्किंग हो या फिर अपने घर के काम करती हो, उसके दिमाग के अंदर ढेरों काम चलते रहते हैं। मतलब कंटिन्यू वो सोचती रहती है कि अब मुझे क्या करना है। और अगर वो बाहर के काम करती है यानी वर्किंग है तो फिर उसके पास जो काम होते हैं वो डबल हो जाते हैं। और अगर बच्चे छोटे हैं या बड़े हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर बच्चे घर में रहते हैं यानी छोटे हैं तब उन्हें हम मतलब उनकी देखभाल की हमें ज़्यादा ज़रूरत होती है। और अगर बच्चे बाहर रहते हैं, मान लीजिए बाहर पढ़ने गए हैं किसी काम की वजह से, तो फिर उनकी मतलब हर जगह हमें चिंता रहती है कि वो मतलब ठीक ठाक हैं या अपने जो काम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो देखिए ऐसा नहीं है कि जेंट्स नहीं इतनी ज़िम्मेदारी निभाते, दोनों ही अपने अपने कामों को बराबर निभाते हैं। तो अपने जितने भी काम होते हैं उन्हें अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मानते हुए अपने कामों को करना चाहिए। तो ज़िंदगी के अंदर हमको ना थोड़ा सा जुझारू होना पड़ता है, यानी हमको थोड़ा सा सेल्फ मोटिवेट होकर रहना पड़ता है, तभी ये जो ज़िंदगी होती है वो आसानी से हम आ, कुछ कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि लाइफ में ना कुछ रूल्स बने हुए होते हैं कि बस यही रूल्स हमें फॉलो करने होते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से यह है कि जो रूल्स आपको आगे बढ़ने से रोकते हैं तो उन्हें आप तोड़ दीजिए, क्योंकि उनका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप उन्हीं मतलब एक नियम होते हैं ना जो हमने बना लिए कि घर के अंदर ये ये नियम होते हैं, तो उन्हें आप तोड़ देना मैं ज़्यादा अच्छा मानती हूँ, क्योंकि वो आपको फ्यूचर में आगे बढ़ने से रोकते हैं। तो जो ये मानते हैं कि एक चीज़ एक एक जो एक फ्रेम बना के रखते हैं उसी के अनुसार ही अपना जीवन जीना चाहिए, ऐसा मेरी नज़र में बिल्कुल भी नहीं होता है। आप अपनी कोशिश खुद ही करेंगे, कोई दूसरा आपको मोटिवेट नहीं करेगा। भले ही आप कितना ही आ, एक दूसरे को आप देख लें, लेकिन जब तक आप खुद अपने कामों को अपने तरीके से अपने आप को सेल्फ मोटिवेट होके कोई भी काम नहीं करेंगे तब तक वो काम नहीं होता है। तो जब भी आप ये सोचते हैं ना कि हमें आगे बढ़ना है, तो सबसे पहले वर्क अपने आप से कीजिए और बाकी चीज़ें तो सब अपने आप होती रहती हैं। तो दूसरों से हार मान लेना और अपने आप को रोक लेना ये सबसे बड़ी गलती होती है। तो यहाँ देखिए मैंने एक प्लांट लगा दिया है और ये प्लांटर जो है कि मैंने खाली कर दिया है, क्योंकि देखिए चिड़िया वगैरह होती है ना, वो आती हैं हमारे ऊपर वाली बालकनी में, तो वहाँ पर मैं ये इसमें पानी डाल के रख दूँगी। क्योंकि अभी देखिए हम जो इंसान हैं उनका ही कितना जो जीवन है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है गर्मी के अंदर तो। और सोचिए पशु पक्षी होते हैं उनका तो क्या ही हाल हो रहा होगा, और जो लोग राजस्थान से बिलोंग करते हैं उनकी तो आप सोच सकते हैं कि कितनी गर्मी हो रही होती है।
तो यहाँ रेलिंग पे देखिए मैंने ना एक वायर बांध दिया है। इस वायर से फिर मैंने इस जो हैंगर है इसको टाँक दिया है। और अब यहाँ पर जो भी कबूतर या चिड़िया वगैरह आएंगी वो यहाँ पर अच्छे से पानी पी सकती हैं। और साथ में थोड़ा सा मैंने ना यहाँ पर हरा भरा कर दिया है क्योंकि जो जीव जंतु होते हैं ना वो ऐसी जगह पे ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसे प्लांटर्स आप भी अपने घरों के अंदर टाँक सकते हैं। और अब यहाँ पर देखिए मेरे पास ये कुशन कवर रखे हुए थे, काफ़ी पुराने रखे हुए हैं, दिवाली पे मैं लेकर आई थी। ये टू हंड्रेड रुपीज़ के मैं लेकर आई थी और इसका जो कलर है वो बहुत ही सुंदर है। और इससे पहले ना इन कुशन कवर्स का मैंने एक यूज़ बताया था, एक टेबल रनर बोल लें या बेड रनर बोल लें, वो मैंने बनाया था। और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ आप देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगता था, लेकिन अब इसको ना मैंने खोल दिया है और इसका मैं एक और यूज़ आपको बताऊंगी। अगर आपके पास ऐसे सुंदर सुंदर कुशन्स रखे हुए हैं तो आप उन्हें आ, मतलब ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तरीके बहुत हैं, आप अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कुशन है तो इसके अंदर हम एक कुशन ही डाल के रखें। तो इससे देखिए मैंने पहले रनर बना लिया और अब जो कर रही हूँ वो आपके साथ में दूसरी चीज़ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सस्ते में जुगाड़ है। जो लोग मेरी तरह जुगाड़ू हैं ना उनके लिए ये बेस्ट टिप है। मतलब जो ज़्यादा पैसा वेस्ट नहीं करना चाहते या जो रेंटेड घर में रहते हैं, जिनमें मतलब ऐसा होता है ना कि ये चीज़ हम यहाँ नहीं लगा सकते, तो ये सब चीज़ें हम यूज़ करके अपने घर को सुंदर बना सकते हैं, वो भी कम पैसों में। तो इसके किनारों पर ना मैंने ये डबल साइड जो टेप होती है वो लगा दी है। और इस टेप से क्या होता है ना कि दीवारें ख़राब नहीं होती हैं। और बस इसको मैं चिपका दूंगी और जब मुझे इसकी ज़रूरत होगी तो मैं वापस से इसे निकाल भी सकती हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि हमें इसका कोई दूसरा यूज़ नहीं करना है तो आप इन्हें एक काम कीजिए, फ्रेम करवा लीजिए। तो वो मतलब सौ, दो सौ, डेढ़ सौ रुपये में ये फ्रेम हो जाएंगे आपके जो कपड़ा है, और उससे फिर आप परमानेंट अपने घर में एक सुंदर सा वॉल डेकोर बना सकते हैं। तो मैंने तो सिर्फ आपको एक आइडिया दिया है। तो इसको चारों तरफ से मैंने जो टेप है वो लगा दी है और इसको मैं यहाँ पर चिपका दूंगी। तो यहाँ पर मैंने तीन ही कुशन यूज़ किए हैं, आप चाहें तो पाँच के जो हैं पाँच वैसे लगा सकते हैं। और ये जो टेप होती है ना, इसको अगर हम हटाएंगे तो कभी भी दीवार ख़राब नहीं होती है। आ, मतलब ये दीवार को ख़राब नहीं करते हैं, आप कभी हटाना हो तो हटा सकते हैं। तो ये देखिए ऐसे करके आप पुराने जो कुशन्स हैं उनसे अपनी जो दीवारें हैं ना उनको अच्छे से सजा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके शेयर कीजिएगा और पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बाय बाय।